किसी के होने नौ होने से क्या होता है, इसे मातर वही समझ सकता है, जिसमें एहम अर्थात घमन नौ हो और वह उसके होने नौ होने से जो जीवन में फर्क पड़ा है, उस पर निश्पक्ष विचार करता हो वही जान सकता है किसी के होने नौ होने से क्या होता है अधिकांस्ता लोग किसी की कद्र तभी तक करते हैं जब तक कि उसकी जरूरत हो, जरूरत पूरी या खत्म होते ही लोग उसे उपचित करना सुरू कर देते हैं, आता ऐसे लोगों को अपना सुपचित कभी नहीं समझना चाहेगे स्वयम में नयतिक्ता और मानुवी गुण होना चाहेगे, भय कदाबी नहीं होना चाहेगे, क्योंकि भय स्वयम को सक्तिहिन बना देता है, स्वयम को कमजोर बना देता है अगर कोई मुल्यवान को बहुत सस्ते में दे रहा है या किसी के वास्तिक मुल्ग से बहुत जादा मुल्ग दे रहा है तो समझ जाए कोई न कोई खोट है क्योंकि मुल्यवान को सस्ते में देना गलत है यद कोई व्यक्ति आपके साथ खड़ा रहा है दुख में किसी भी तरह का आपका साथ दिया है इसके बाद भी यद आप उसका परिहास उड़ाते हैं तो आज नहीं तो कल आप या तो आपके बंज का पतन निश्चित है इसका परडाम भुगतना पड़ेगा